नमस्कार दोस्तों, Himachali Youth Adda में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी का बीएड एंट्रेंस टेस्ट 2020 का PROSPECTUS। दोस्तों, PROSPECTUS यूँ तो बहुत बड़ा है, इस वीडियो में हम सिर्फ वही पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करने से पहले या ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले पता होने चाहिए। इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आ, चलते हैं वीडियो की तरफ, आगे बढ़ते हैं। तो पहली इंपॉर्टेंट डेट डिटेल जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि ऑनलाइन अप्लाई करने की फ़ीस कितनी है। तो जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लिए ग्यारह सौ रुपया ऑनलाइन फ़ीस रखी गई है फॉर्म भरने की, जबकि बाकी सभी कैटेगरीज़ की S C S T Antyodaya I R D P के लिए साढ़े पाँच सौ रुपया फ़ीस रखी गई है। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें तो ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो चुकी हैं नौ पाँच दो हज़ार बीस से और लास्ट डेट जो है वो है आठ छः दो हज़ार बीस। दोस्तों, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ऐड करना चाहता हूँ। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें कि एडमिशन नोटिस के बारे में बात की गई थी एचपीयू की, तो उसमें जो था लास्ट डेट जो है वो तीस पाँच दो हज़ार बीस बताई गई थी, जो कि आप करेक्ट कर लीजिएगा, तीस पाँच नहीं है, आठ छः दो हज़ार बीस है। ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, admissions dot H P U Shimla dot in पर जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा अप्लाई करने का। एडमिट कार्ड जो है आपके जनरेट होंगे इसी वेबसाइट पर आपको मिलेंगे, admissions dot H P U Shimla dot in पर, या फिर दूसरी वेबसाइट है H P U N I V dot A C dot in, वहाँ पर आपको एडमिट कार्ड्स बाद में मिल जाएंगे। दोस्तों, एक और बात मैं बताना चाहता हूँ, PROSPECTUS आपको अभी तक इस वेबसाइट पर नहीं आया है H P univ dot A C dot in पर, तो इसका पी डी एफ फाइल अगर आपको चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल जो है टेलीग्राम पे जाइए, वहाँ पर Himachali Youth Adda के नाम से सर्च कीजिए, नया चैनल है, अभी पाँच छः ही मेंबर हैं, उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के पब्लिश करने के बाद मैं वहाँ पर इस PROSPECTUS को डाल दूँगा, तो आप डिटेल में से वहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो और इंपॉर्टेंट बातें जो मैं आपको बताने वाला हूँ, अभी तक कोई पता नहीं पेपर कब होगा, इन्होंने भी कोई डेट्स नहीं बताई हैं, रोल नंबर कब आएंगे, अभी कुछ नहीं बताया। बट एक बात आप ध्यान रखिएगा कि जो भी एडमिट कार्ड में डेट दे रखी होगी उस दिन आप पेपर देने जाएंगे तो सुबह साढ़े दस बजे जो है आपकी एंट्री शुरू हो जाएगी, साढ़े ग्यारह बजे जो है वो पेपर स्टार्ट होगा और एक बजे ख़त्म हो जाएगा। मीन्स डेढ़ घंटे का आपका ये एग्ज़ाम रहेगा। पेपर वाले दिन आप क्या-क्या लेकर के जाएंगे, आप सिर्फ अपना एडमिट कार्ड लेके जाएंगे, एक गत्ता या क्लिपबोर्ड आप लेकर के जाएंगे, बाल पॉइंट पेन ले जा सकते हैं ब्लैक या ब्लू, ठीक है। रफ वर्क करने के लिए आपको अलग से शीट्स नहीं मिलेंगी, या फिर आप अपने कोई पेज नहीं लेके जाएंगे। क्वेश्चन पेपर के लास्ट में ही खाली पेज रहता है, रफ वर्क के लिए जगह रहती है, वहाँ पर आप सारा रफ वर्क करेंगे। अब दोस्तों इसके बाद जो है इम्पॉर्टेंट बातें हम करने जा रहे हैं वो है इम्पॉर्टेंट पॉइंट नेक्स्ट जो है कि ये यहाँ पर तो इन्होंने सिलेबस दे दिया है बीएड का पूरा, तो वो तो हम नहीं देखेंगे अभी, हम जाएंगे फ़ीस स्ट्रक्चर की तरफ। तो दोस्तों फ़ीस स्ट्रक्चर डिस्कस करने से पहले एक छोटी सी बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि जब आप ये एंट्रेंस टेस्ट देंगे बेसिकली तो आप तीन तरह के कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं। कौन-कौन से? एक तो HPU का जो मेन, अ, समर हिल में जो डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन है वहाँ पर, नंबर दो government college of teacher education के, अ, धर्मशाला में भी जितनी सीट हैं वो इसी टेस्ट के थ्रू भरी जाती हैं। नंबर तीन जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं वहाँ भी एडमिशन इसी टेस्ट के आधार पर मिलती है। तो HPU की फ़ीस जो है वो थोड़ी सी अलग है, government college of teacher education Dharamshala है उसकी फ़ीस थोड़ी सी अलग है और प्राइवेट कॉलेजेस की फ़ीस थोड़ी अलग है, ज़्यादा अलग है हम कह सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं HPU में आपकी कितनी फ़ीस लगेगी। ये पूरा टाई अप जो यहाँ पर इन्होंने दिखाया है आप PROSPECTUS में देख लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा पीडीएफ। मैं आपको श्योर शॉर्ट तरीके से बताता हूँ। अगर आप बॉय हैं, HPU में आपको सीट मिल जाती है तो आपकी फ़ीस इतनी लगेगी ग्यारह हज़ार तीन सौ पचास और गर्ल्स की फ़ीस लगेगी दस हज़ार एक सौ पचास और अगर आप I R D P B P L को बिलोंग करते हैं तो ग्यारह हज़ार एक सौ जो है आपकी फ़ीस लगेगी। ये होगी HPU की बात। Government college of teacher education की अगर हम बात करें तो वहाँ पर जो बॉयज़ हैं एच पी स्टेट के आठ हज़ार आठ सौ दस रुपया फ़ीस उनकी लगेगी। जो गर्ल्स हैं एच पी स्टेट की, अ, लेकिन वो I R D P B P L को बिलोंग करती हैं तो सात हज़ार छः सौ दस है। अ, यहाँ पर बॉयज़ और गर्ल्स जो हैं जो I R D P और बी पी एल को बिलोंग नहीं करती हैं उनकी फ़ीस होगी सात हज़ार छः सौ दस। ठीक है, I R D P B P L वालों की भी सात हज़ार छः सौ दस और अदर्स की भी सात हज़ार छः सौ दस गर्ल्स की। बॉयज़ की अलग है, बॉयज़ की है आठ हज़ार आठ सौ दस रुपये और जो boys I R D P B P L को बिलोंग करते हैं उनकी आठ हज़ार पाँच सौ साठ रुपया। अदर स्टेट के जितने भी कैंडिडेट हैं आठ हज़ार आठ सौ दस रुपये। ये government college of teacher education Dharamshala की बात हम कर रहे हैं। इसके अलावा अगर आप अदर स्टेट से हैं या हिमाचल से ही हैं लेकिन आपने ग्रेजुएशन कहीं और से की है तो आपको रजिस्ट्रेशन करानी होगी, वो एडमिशन के बाद होती है। रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको लेना होता है, पुरानी यूनिवर्सिटी का सबमिट कराना होता है, साढ़े सात सौ रुपये उसके आपको देने पड़ते हैं, लेकिन वो बाद की बात है, अगर आपकी एडमिशन हो जाती है उसके बाद। अब हम बता सकते, बताएंगे कि कौन-कौन इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो एलिजिबिलिटी और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। कोई भी ग्रेजुएट इस फॉर्म को भर सकता है, चाहे आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं, लेकिन आपकी ग्रेजुएशन में अगर आप जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आपकी सी जी पी ए है तो फाइव पॉइंट ज़ीरो वन होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए, और ग्रेड बी आपका होना चाहिए अगर ग्रेड सिस्टम है तो। बीटेक वाले भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन बीटेक वालों के लिए एक शर्त है, बैचलर इन इंजीनियरिंग और technology with specialisation in science and mathematics, कि बीटेक आपने स्पेशलाइजेशन इन साइंस और मैथमेटिक्स होनी चाहिए, 55% आपके मार्क्स होने चाहिए, या 5.51 पर, अ, सी जी पी ए होनी चाहिए, या ग्रेड होना चाहिए बी प्लस। और S C S T category के स्टूडेंट्स के लिए 45% मार्क्स उनके होने चाहिए। सी जी पी ए की बात करें तो 4.51 होनी चाहिए, ठीक है।
और ग्रेड बी जो होना चाहिए आपके पास होना चाहिए। देन अब हम बात करेंगे रिलैक्सेशन, यहाँ कुछ नहीं मिलने वाली है, जो बताया है वही है। और उसके बाद जो है जब आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे, तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको admissions dot H P U Shimla dot in, जो मैंने आपको लिंक पहले बताया है, उसके ऊपर आपने जाना है, admissions dot H P U Shimla करके। यहाँ पर लिखना मुश्किल है मुझे थोड़ा सा, आप देख लीजिएगा ऊपर जो मैंने बताया था अभी लिंक, वहाँ पर आप जाएंगे। उसके बाद आपको अंडर ग्रेजुएट सेक्शन पर आपने जाना है, अंडर ग्रेजुएट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद बीएड के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके सामने फॉर्म खुल के आ जाएगा। पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपने डालनी है, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आएगी, फ़ोटो और सिग्नेचर आएंगे, ठीक है। और फिर आपने फ़ीस देनी है और आपका रेफरेंस नंबर एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो जनरेट हो जाएगा आपका। आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा, उसे आप ज़रूर संभाल के रख लीजिएगा, क्योंकि उसी में लॉगिन करके आपको उसमें एडमिट कार्ड का पता चलेगा, उसी में आपकी बाद में काउंसलिंग भी होगी, ऑनलाइन काउंसलिंग इसकी होती है, ठीक है। अब ये तो थी मोटी-मोटी बातें ऑनलाइन अप्लाई करने की। अगर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन में दिक्कत आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताएं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि आपने ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो। देन उसके बाद जो है, जो इम्पोर्टेंट बातें हैं हम इसमें डिस्कस करेंगे, बाकी सारी चीज़ें तो आप कर लेंगे मुझे मालूम है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एग्जामिनेशन सेंटर की, पेपर कहाँ कहाँ पर होने वाले हैं। तो दोस्तों 15 एग्जामिनेशन सेंटर हैं टोटली। तो ये 15 एग्जामिनेशन सेंटर हैं। अम्ब जो कि ऊना में है, ऊना अलग से सेंटर है, अम्ब अलग से सेंटर है, बिलासपुर है, चंबा है, धर्मशाला, हमीरपुर, कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, नाहन, पालमपुर, रामपुर, शिमला, सुंदरनगर, सोलन। तो जो आपके नज़दीक है आप उसको नियरेस्ट सेंटर को भर दीजिएगा। उसके बाद जो मैं यहाँ पर बात करने जा रहा था वो हम बात करेंगे कि एंट्रेंस टेस्ट जो है वो कैसा आता है। तो एमसीक्यू बेस्ड एंट्रेंस टेस्ट है, डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको आएंगे, डेढ़ सौ ही नंबर के क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ घंटे का पेपर होगा, पांच सेक्शन उसमें रहेंगे जिसमें जीके के तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, language and comprehension Hindi English के चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हिंदी के बीस, इंग्लिश के बीस, इसमें बेसिकली ग्रामर पूछा जाता है, लॉजिकल रीजनिंग के बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, knowledge of national commission and committees of education के बीस question, teaching aptitude and attitude के चालीस क्वेश्चन, कुल मिला के एक सौ पचास क्वेश्चन हो गए। अब पिछले साल का क्वेश्चन पेपर जो है दोस्तों मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आप मेरे चैनल पर जाएंगे तो वहाँ पर प्लेलिस्ट में जाना, वहाँ पर आपको HPU previous year question papers दिखेंगे। H P U previous year question paper पे क्लिक कीजिएगा, बीएड का आपको पिछले साल का सोल्व्ड क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, दो पार्ट्स में है। और इस पेपर में डेढ़ सौ नंबर के पेपर में आपको थर्टी फाइव परसेंट यानी कि फिफ्टी थ्री मार्क्स तो लेने ही लेने हैं पास होने के लिए, अदरवाइज़ आप फेल कंसिडर होते हैं। तो अब आप ध्यान रख लीजिएगा, जो एडमिट कार्ड है वो ऑनलाइन ही आएगा, जैसे मैंने पहले बताया है वेबसाइट पर। इसकी नोटिफिकेशन जब भी आएगी, जो भी अपडेट इससे रिलेटेड होगी मैं अपने चैनल पर डालता रहूँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसकी चिंता आप बिल्कुल भी मत कीजिए। और आपने जो है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर के चेक करना है टाइम टू टाइम, अलग से आपको कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा। मान लो आपका टेस्ट क्लियर हो गया, आप मेरिट में काफ़ी अच्छे नंबर पर आए हो, तो आपको कोई घर पे कॉल नहीं आएगा कि आपके सिलेक्शन हो गया है या आपका बड़ा अच्छा नंबर आया है, आपका रिजल्ट निकल गया है। आपको खुद यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर चेक करना है। अगर आपने नहीं देखा और टाइम हो गया तो आपका लॉस हो जाएगा। देन रिज़ल्ट वगैरह सब ऑनलाइन आएगा, टाइम टू टाइम आपको पता चलता रहेगा। और मार्किंग कैसे करनी, O M R sheet, O M R based test होता है, तो आपने करेक्ट तरीका ये है आंसर लगाने का, ये बिल्कुल भी नहीं है, ये सबको पता था, मुझे लगता है ये कॉमन इन्फॉर्मेशन है, सबको पता होगी। इसके अलावा जो मैं बात करना चाहता हूँ वो है यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, ये प्राइवेट कॉलेजेस की नंबर ऑफ़ सीट्स की हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों एच पी यू में जो है डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन में सौ सीटें हैं, government college of teacher education Dharamshala में ढाई सौ सीटें हैं। इसके अलावा बहुत से हमारे पास प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं बीएड के। दोस्तों ये कॉलेजेस की लिस्ट बहुत लंबी है, वीडियो काफ़ी लंबी बन जाएगी अगर मैं सारी डिक्टेट करूँगा यहाँ पर, तो आप पीडीएफ इसका देख लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल पर मैं अवेलेबल करा रहा हूँ। नंबर ऑफ़ सीट्स भी, इसकी मैं अलग से वीडियो डालूंगा, चिंता मत कीजिएगा। प्राइवेट कॉलेजेस में कितनी सीट्स हैं, फ़ीस कितनी है प्राइवेट कॉलेजेस की, वो भी मैं आपको अलग से बताऊँगा। अभी तो थोड़ा सा आइडिया आपको दे देता हूँ फ़ीस का प्राइवेट कॉलेजेस की। आइडिया हम लेंगे यहाँ पर, आप देख लीजिएगा। एक छोटा सा आइडिया जो मैं आपको देना चाहता हूँ वो ये है कि फर्स्ट साल में आपको forty nine thousand five hundred fifteen rupees देने हैं और सेकेंड ईयर में आपको forty eight thousand four hundred ninety five rupees देने हैं। टोटल हो गया अट्ठानवे हज़ार दस रुपये। इसके अलावा जो है जब जिस कॉलेज में आप जाएंगे वहाँ पर आपको लाइब्रेरी सिक्योरिटी फ़ीस देनी पड़ेगी एक हज़ार रुपया, और कुछ यूनिवर्सिटी चार्जेस लगते हैं, levy charges seven percent on tuition fees वो देने पड़ेंगे, और एग्जामिनेशन फ़ीस चौदह सौ रुपया आपको हर सेमेस्टर में देनी होगी इस अठानवे हज़ार दस रुपये के अलावा। तो ये माड़ा मोटा सा मैंने आपको आइडिया दे दिया है, पहाड़ी में बोलते हैं ना माड़ा मोटा सा आइडिया, मुझे लगता है सब समझते होंगे, तो वो आइडिया मैंने आपको दे दिया है, एक रफ सा आइडिया जो है वो मैंने आपको दे दिया है। तो ये थी इंपॉर्टेंट बातें इस पूरे PROSPECTUS की। इसके अलावा अगर आपको कुछ डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। जो भी आपके डाउट्स हैं प्लीज़ पूछिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा क्योंकि जो भी अपडेट्स आएंगी वो मैं इसी चैनल पर पोस्ट करूंगा। और अगर आप टेलीग्राम पे हैं तो वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा Himachali Youth Adda को। तो Himachali Youth Adda आप सबके लिए बेस्ट विशेज़ देता है। Thank you for watching the video, thank you very much.